बात अब कर लेते हैं Delhi की नजीब जंग से अधिकारों की लड़ाई यार Arvind Kejriwal हार गए। Delhi High Court ने Arvind Kejriwal सरकार और केंद्र के बीच अधिकारों की लड़ाई पर अपना फैसला सुनाया। कोर्ट के मुताबिक LG Delhi के सुल्तान हैं।
Delhi High Court ने Arvind Kejriwal सरकार और केंद्र के बीच अधिकारों की लड़ाई पर अपना फैसला सुनाया है, जिसमें Arvind Kejriwal सरकार को झटका लगा है। Delhi High Court ने साफ किया है कि Delhi में उपराज्यपाल ही सुप्रीम है और उन्हें तमाम अधिकार प्राप्त हैं। उनकी सहमति के बिना सरकार कोई फैसला नहीं ले सकती।
Delhi में कुछ दिनों से ये मझधार में थे लोग कि Delhi सरकार Delhi स्टेट की तरह मानी जाएगी कि उसको लेफ्टिनेंट गवर्नर से परमिशन ली जाएगी। Delhi सरकार ने केस याचिका डाली है Delhi High Court में, तो Delhi High Court ने कहा है कि for all purposes Delhi state union territory माना जाएगा और जब तक आप LG से अप्रूवल नहीं लेंगे किसी भी पॉलिसी का, वो वैध नहीं माना जाएगा, उसको इलीगल माना जाएगा।
कोर्ट ने कहा है कि Delhi में पुलिस, जमीन और कानून व्यवस्था से जुड़े मामलों में आखिरी फैसला केंद्र ही करेगा। दरअसल दोनों के बीच कई मुद्दों पर अधिकारों को लेकर टकराव होता रहा है और 24 मई को Delhi High Court ने दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। Delhi High Court में 10 याचिकाएं दाखिल की गई थीं, जिनमें सीएनजी घोटाले आयोग का गठन, डीडीसीए की जांच पर कमेटी का गठन, एसीबी का अधिकार क्षेत्र, एसीबी प्रमुख मीणा की नियुक्ति और सर्किल रेट के अलावा कई याचिकाएं हैं। वहीं इस मुद्दे पर Delhi की केजरीवाल सरकार का कहना है कि वो इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएगी।
Delhi सरकार को बिल्कुल भी किसी भी भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई से रोका गया था और मुझे लगता है वो इसको उन्होंने अपील किया है, हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे इसके लिए।
Delhi High Court के फैसले पर Delhi बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने Delhi सरकार पर तंज कसते हुए कहा है कि इस फैसले के बाद भी शायद कुछ लोगों को कानून समझ में नहीं आएगा।
High Court ने तो वही कहा है जो कानून है। अब मुझे तो अभी भी इस बात की निश्चिंतता नहीं है कि High Court के कहने के बाद भी किसी को कानून के बारे में समझ में आएगा।
देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट से केजरीवाल सरकार को कोई राहत मिल पाती है या नहीं। Bureau report, India 24/7।